Hello friends, welcome to my channel step by step gardening. Friends, आज मैं आप लोगों से एक evergreenplant के बारे में बात करने वाली हूँ। ये पूरे साल आपके गार्डन में हरा भरा रहता है, बहुत प्यारा सा लुक देता है, क्योंकि ये perennialplant है। perennialplant पूरे साल आपके गार्डन में बने रहते हैं, ग्रोइंग सीजन में ग्रोथ करते हैं और उसके बाद डॉर्मेंसी पीरियड में उसका रेस्ट पीरियड होता है। तो ये भी एवरग्रीन और perennialplant है, साथ में ornamentalplant है। ऑर्नामेंटल जितने भी प्लांट होते हैं ना, बहुत ही खूबसूरत लुक देते हैं, इसीलिए हर गार्डनर जो होते हैं ornamentalplant अपने गार्डन में ज़रूर ऐड करते हैं। साथ में ये एक floweringplant भी है, फ्लावर्स भी प्रोड्यूस करता है। तो इसकी इतनी सारी खासियत है, तो आप इसे अपने गार्डन में ज़रूर ऐड करें। इसका नाम है एस्पेरिगस। इसे एस्पेरिगस फर्न भी बोलते हैं और ये लिली फैमिली का प्लांट है। जैसे लिली के प्लांट में फ्लावर्स खिलते हैं ना, ठीक उसी तरह इसमें भी फ्लावरिंग होती है, वाइट कलर के फ्लावर्स खिलते हैं। इसके बारे में मैं आगे आप लोगों से बात करूंगी। आज मैं इस प्लांट की केयर बताने वाली हूँ। प्लांट इसे एस्पेरेगस फर्न भी बोलते हैं। जैसे फॉक्सटेल फर्न का प्लांट होता है ना, लंबी लंबी उसकी फॉक्सटेल जैसी जो लीफ होती है, ब्रांच होती है, वो इस तरह ये भी फर्न जैसा लुक देता है, तो इसे एस्पेरेगस फर्न भी बोलते हैं और सिंपल एस्पेरेगस का प्लांट भी बोल सकते हैं। तो ये नर्सरी पे बहुत ईजिली अवेलेबल होता है, छोटे छोटे पॉली बैग्स में मिलता है, ज़्यादा कॉस्टली नहीं होता। तो अगर एक बार आप ला के अपने गार्डन में ऐड कर देते हैं तो सालों साल ये आपके गार्डन में जगह बना लेता है अपने लिए और आपके गार्डन में दोबारा उस प्लांट को ऐड करने की ज़रूरत ही नहीं पड़ती। देखिए फ्रेंड, जब इस प्लांट को लेते हैं तो एक अच्छा सा SoilMixture तैयार करना पड़ता है। मैंने इसे 9 इंच के पॉट में लगाया। देखिए पॉट काफ़ी अच्छा है, 9 इंच का है, तो इसलिए प्लांट बहुत अच्छे से ग्रीनरी दे रहा है। अच्छा सा इसने शेप बनाया, बिल्कुल राउंड शेप में ग्रोथ कर रहा है। तो आप इसे 8 से 9 इंच का पॉट देंगे तो प्लांट अच्छे से ग्रोथ करेगा। SoilMixture की बात करें तो ये जो प्लांट है, पतली पतली ब्रांचेज होती हैं। देखिए मैं दिखा देती हूँ, इस तरह से बहुत पतली पतली ब्रांचेज होती हैं। तो आप इसे वेल ड्रेन सॉइल देंगे तो प्लांट बहुत अच्छे से बुशी लुक में आएगा और अच्छा सा ग्रोथ करेगा। वेल ड्रेन सॉइल में आपको क्या लेना है, एक हिस्सा गार्डन सॉइल लेना है, एक हिस्सा रिवर सैंड लेना है, जिससे सॉइल वेल ड्रेन बन के तैयार हो और प्लांट अच्छे से ग्रोथ करे, अच्छी सी ग्रीनरी दे। उसके लिए आप इसमें Compost ऐड करेंगे। 40% आपको गार्डन सॉइल लेना है, 40% रिवर सैंड लेना है और 20% Compost ऐड करके इस प्लांट को रिपोर्ट कर देना है। उसके बाद Sunlight की बात करें तो ये डायरेक्ट सन को भी लाइक करता है और इनडायरेक्ट Sunlight को भी। स्टार्टिंग से प्लांट आप जहाँ भी प्लेस करते हैं ना, उसी के अकॉर्डिंग प्लांट जो स्ट्रांग बन जाता है और ग्रोथ करता रहता है। तो ये प्लांट इनडायरेक्ट Sunlight में रखा है, यानी कि मॉर्निंग की एक आध घंटे की धूप इस पर पड़ती है और बाकी टाइम पूरे दिन ये इनडायरेक्ट Sunlight में रहता है, तो बहुत अच्छे से ग्रोथ करता है। लेकिन कुछ इसके प्लांट ऐसे भी मैंने देखे हैं जो फुल सन में रहते हैं तभी भी अच्छी सी ग्रीनरी देते हैं। काफ़ी हार्डी प्लांट है, आप इसे अपने गार्डन में ज़रूर जगह दें।
उसके बाद वाटरिंग की बात करें तो मैंने आपको अभी जस्ट दिखाया है कि ब्रांचेस बहुत पतली पतली होती हैं, तो अगर आपने एक्सेस वाटर कर दिया तो ये प्लांट क्या करेगा, रूट रोट कर लेगा। बहुत देखिए बारीक बारीक सी इसकी जो ब्रांचेज है वो है, थिक ब्रांच, वुडी ब्रांच नहीं होती, पतली पतली स्टेम से ये प्लांट इतनी अच्छी ग्रीनरी फैलाता है। तो आपको जो वेल ड्रेन सॉइल बताया वो तो लेना है ताकि उसमें पानी रुके ना, जो भी आप वाटरिंग करें वो ड्रेन आउट हो जाए ड्रेनेज होल से। तो इसलिए लिमिटेड वाटरिंग करनी है, हमेशा सॉइल को चेक करेंगे, सॉइल में नमी है तो उसमें वाटरिंग नहीं करेंगे, अगर सॉइल ड्राई है तो आप उसमें वाटरिंग करते रहेंगे। सॉइल को बहुत ज़्यादा ड्राई भी नहीं करना, हल्का सा मॉइस्चर बना के रखेंगे तो जो इनकी बारीक बारीक लीव्स है ना ये ड्राई नहीं होगी। अगर आपने सॉइल को बहुत ज़्यादा ड्राई छोड़ दिया, उसमें वाटरिंग करना भूल गए, तो क्या होगा, जो इनकी ओल्ड लीव्स है वो ड्राई होके येलो होके गिरने लगती है, क्योंकि इसमें वाटर की कमी हो जाती है। तो सॉइल में हल्की सी नमी मेंटेन करके रखना है। ये हो गया वाटरिंग। Compost की बात करें तो ये समर ग्रोइंग प्लांट है, विंटर ये रेस्टिंग पीरियड में रहता है, समर में बहुत अच्छी ग्रोथ करता है। आप देख सकते हैं अगस्त का महीना चल रहा है, कितनी खूबसूरती बिखेर रहा है, कितना अच्छा ग्रीनिश लुक दे रहा है। आपको समर में ही इसे Compost देना है। समर में जब विंटर सीजन फिनिश होता है और समर स्टार्ट होता है, प्लांट की ग्रोथ स्टार्ट होती है। विंटर में क्या होता है, इनकी जो लीव्स होती है ना फ्रेंड, वो गिर जाती हैं और ब्रांचेज रह जाती हैं, प्लांट रह जाता है और कुछ ही लीव्स बचती हैं। तो आपको क्या करना होता है, विंटर सीजन में इसे सेव करना पड़ता है। जो विंटर की ठंड पड़ती है उससे बचाकर इसे थोड़ा ऐसे इंडोर एरिया में प्लेस करना पड़ता है जहाँ पर इसे हल्की सी सूरज की गर्माहट मिले और ये ठंड से बचा रहे। उसके बाद जब जनवरी का महीना स्टार्ट होता है तब इसकी ग्रोथ स्टार्ट हो जाती है। जितनी भी ब्रांचेज रहती हैं उसमें लीव्स तो रहती नहीं, तो दोबारा से ये प्लांट ग्रोथ स्टार्ट करता है और हर ब्रांच में लीव्स बनने लगती है और नई नई जो ब्रांचेज है वो भी बनने लगती है। तो इस तरह से आपको विंटर में प्लांट को सेव करना है। Compost आपको सिर्फ जनवरी मंथ में डालना है। एक बार आप जनवरी में इसमें Compost ऐड कर देंगे तो जनवरी के बाद पूरा समर सीजन ही अच्छे से ग्रोथ करता रहेगा जो Compost आपने ऐड किया है। Compost में आप जो काउडंग Compost होता है वो भी ले सकते हैं, आप लीफ मोल्ड भी ले सकते हैं और वर्मी Compost भी ले सकते हैं। और चाहे तो दो चार दाने आप डीएपी के भी डाल सकते हैं। डीएपी के दो चार दाने डालने से भी प्लांट बहुत अच्छी ग्रोथ करना है। लेकिन जितने भी मैंने Compost बताया उनमें से कोई एक Compost ऐड करना है आपको अपने प्लांट में। ज़्यादा Compost ऐड करेंगे तो Compost बहुत गर्म होता है, आपका जो प्लांट है ना वो जलने लगेगा ज़्यादा Compost की वजह से। तो इस बात का ध्यान रखना है। जितना बड़ा पॉट है, जितना बड़ा प्लांट है, उसी के हिसाब से आपको थोड़ा सा Compost ऐड करना है। ये हो गया Compost. उसके बाद अब मैं इसके propagation की बात करूँ तो ये प्लांट सीड्स से भी ग्रो हो जाता है और इसके जो राइजोम्स होते हैं उससे भी ये ग्रो हो जाता है। मैं बताती हूँ आपको। देखिए, जब प्लांट थोड़ा सा ओल्ड होता है, मेच्योर होता है, तो इसमें वाइट कलर के छोटे-छोटे फ्लावर्स खिलते हैं। तो उस फ्लावर्स के ड्राई होने पे उसमें सीड्स बनता है और उस सीड्स को अच्छे से ड्राई करके आप उस सीड से भी एस्पेरेगस के प्लांट को प्रोपोगेट कर सकते हैं। और दूसरा ऑप्शन है कि इनके जो राइजोम्स होते हैं ना फ्रेंड, ये जो पतली सी ब्रांचेस देख रहे हैं, इनके सॉइल में छोटे-छोटे राइजोम्स होते हैं, तो उन राइजोम्स के थ्रू भी मैं यहाँ से आपको दिखाने की कोशिश कर रही हूँ, ये देखिए इस तरह से इनके राइजोम्स होते हैं। तो इनको डिवाइड करके प्रोपोगेट किया जा सकता है। आपको क्या करना है, इस प्लांट को सॉइल से निकालना है और उसे कट करके अलग-अलग हिस्से में डिवाइड करना है और उसमें कुछ उसके राइजोम्स भी आने चाहिए। जो सिंपल ब्रांच आप कट करके लगाएंगे ना, ये ग्रो नहीं होगा। अगर ब्रांच में नीचे राइजोम्स होंगे तभी ये प्लांट प्रोपोगेट हो पाएगा। तो इस तरह से केयरफुली आपको इसे सॉइल से निकालना है और डिवीज़न के थ्रू इसे ग्रो करना है। डिवीज़न से प्लांट बहुत आसानी से ग्रो हो जाता है। तो ये हो गया इसका propagation. आप इसे राइजोम्स और डिवीज़न के थ्रू ग्रो कर सकते हैं या तो सीड्स के थ्रू ग्रो कर सकते हैं। तो ये मैंने propagation भी बता दिया। गार्डन में जो प्लांट होते हैं कभी कभार उन पर पेस्ट भी लग जाते हैं। तो अगर आपके प्लांट पे किसी भी तरह का कोई पेस्ट लग जाता है तो आप उसे नीम ऑयल और या फिर किसी पेस्टिसाइड का स्प्रे करके जितने भी पेस्ट लगे हैं उसे रिमूव कर सकते हैं। तो मैंने इसकी कंप्लीट केयर बता दी है। अगर आपको इस एस्पेरेगस फर्न प्लांट की केयर पसंद आती है तो आप भी अपने गार्डन में लगे फर्न प्लांट की केयर कीजिए। अगर तो मुझे यकीन है आपको ये वीडियो पसंद आएगी। वीडियो पसंद आएगी तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, दोस्तों से शेयर कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करके मुझसे जुड़ जाइए, क्योंकि मेरे चैनल पे बहुत सारी केयर और propagation की वीडियो है जिससे आपको gardening में सपोर्ट मिलेगा। जल्दी किसी नए टॉपिक पे मैं आप लोगों से मिलती हूँ, तब तक अपना ख्याल रखिए। Bye friends, happy gardening.